इस जड़ा मैच कल इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेलिया दा होन जा रहे हैं यह पंजाब ली पंजाब वासियां ली बड़ा प्रिस्टीजियस मैच है और इस दे पुकता सुरुख्या परबंद कर ली असी फोर टियर सेक्यूरिटी अरेंजमेंट्स कीते हैं मिस्टर गुर्पीट सिंग भुलर जड़े आईजी रोपर ने वो इस दे ओवर ओल इंचार्ज ने और इते दो एससपी साहबान एससपी मोहाली हैं एससपी रोपर इना दी भी ड्यूटी इते लगाई गई है जड़ा एक आफसर मैच और स्टेडियम और इस दे आले देवाले दी सेक्यूरिटी दिखनगे उते ही दूसरे आफसर जड़ी साधी आउटर सिटी दी सेक्यूरिटी है उसनों पुक्ता बनांगी इस सारे इस सारे इस क्रिकेट मैच देविच लगबक तिन हजार असी मैन पावर जड़े दर्शक है थे अंगे उना दी सुरख्या और कन्वीनेंस नों त्यान रख दे हुए है अट पार्किंग स्लोट्स बनाए गए है वक्री वक्री जगह असी रिक्वेस्ट कीती है PCNU की जड़े दर्शक है इना दी कन्वीनेंस नहीं सारे प्लेकार्ड्स और बोर्ड लगे किते जाना है किड़े गेट दी एंट्री किस पास से मैं इस तो अलावा जड़े आलेद वाले लोक रहने हैं उना दी कन्वीनेंस में असी रूट दे ट्राफिक डाइवर्जिंस और उस दे भी पुक्ता परबंद कीते हैं ताके जड़े इते निवासी निड़े रहन तक असी एंशॉर करांगे कि इते दी सेक्यूरिटी फूल प्रूफ होगे और ये मैच बड़ी चंगी तरह सुखामे बातावरन दिवेच मुकामल होगे मैं अजे सारे जड़े साडे जीयोज गस्टेड आफसर्स जिना दी वकरे वकरे पॉइंट्स ते ड्यूटी लगी हैं उनना दी ब्रीफिंग भी किती गई और उननों आज एक रेहर्सल भी कराया गया ताके वो अपने एरिया ओफ रिस्पॉंसिबिल्टी दे नाल वाकफ ह जाना है जिस तरह में दौनों दुस हैं कि जिड़े इते क्योंकि नाल रिजिदेंशल लोकालिटी ज ने कुछ ट्राइफ़क डाइवर्जिंस कीते हैं और लेकिन इस बादा ख्याल रख्या गया है कि जिड़े लोकल रिजिदेंस ते उननानों कोई इंकिन्विजिन्स ना सारी सुरख्या दे पुक्ता परबंद करन लेए यह थे दो ऐसे स्पी रैंक दे अधिकारियां नों निउगत किता गया है और सिटी दी सारी सुरख्या जिड़ा भी कोई डिमोंस्ट्रेटर्स आ सक दे ना केवल कौमीन साफ बलकि होर भी कोई डिमोंस्ट्रेटर्स इते आ सक दे सो उना नू रोकन ले, उना नाम गलबात करन ले, असी पुकता सुरुख्या प्रबंद की लिए ये जो मैच भारत बनांद आस्ट्रेलिया का कल यहां होने जा रहा है, ये पंजाब के लिए एक बड़ा प्रेस्टीजियस इवेंट है और इस मैच के लिए हमने सक्त सुरुख सुरुख्या प्रबंद किये हैं, इस मैच की जो ओवरॉल सेक्योरिटी रिस्पॉंसिबिलिटी है, वो मिस्टर गुर्प्रीत सिंग भुलर आईजी रोपड रेंज की होगी, और इनको असिस्ट करने के लिए SSP महाली और SSP रोपड की ड्यूटी लगाई गई है, इस सारे जो हमने सुरक्षा का घेरा बनाया है, इसमें लगबख 3000 के करीब हमारी मैन पावर लगी है, ये मैन पावर मैच शुरू होने के पहले से लेके मैच खतम होने तक और दर्शकों के वापस जाने तक अपनी अपनी ड्यूटी पे तैनात रहेगी, जो दर्शक आ रहे हैं, उन को कोई inconvenience का सामना ना करना पड़े, जो हमारे local residents हैं, या मोहाली के रहने वाले, उनके लिए एक traffic advisory भी जारी की गई है, कुछ traffic divergence प्लैन किया है, लेकिन इस बात का ख्याल रखा गया है, कि जो local residents हैं, उनको कोई inconvenience ना हो, आज Punjab Police के दोरा जो हमारी एक मोहिम है, gangsters, anti-social elements और smugglers के खिलाफ, उसी की कड़ी में आज एक बड़ा operation Punjab Police के दोरा किया गया, इस operation में जो एक हमारा most wanted gangster है, गोल्डी बराड, उसके जतने associates हैं, उनके घरों पे, ठिकानों पे चापे मारी की गई, और एक हजार से उपर जगे हमने ये चापे मारी की, हमारे senior officers, SSP ranking officers, ने इस operation को monitor किया, इसको supervise किया, और इसके results जैसे ही आएंगे, हम आप से सांजी करेंगे. मैं वही आप से बता रहा हूं कि हमारे तक्रीबन 5000 police officers इस सारे operation में आज हमने use किये, और इसके results आने शुरू हो रहे हैं, वो compile करके हम आपके साथ जरूर सांजी करेंगे. अभी तक हमारे पास कोई official communication receive नहीं हुआ है, लेकिन हम इसको investigate कर रहे हैं कि क्या कारण बने, क्या हालाद बने, जैसे ही कुछ होगा, आपके साथ हम सांजा करेंगे, बट हमारी investigation भी जारी है. सब चल रहा है, it is a matter of investigation, हम सारे aspects देख रहे हैं, social media, media के जरिये जो जानकारियां आरही हैं, but we are actually waiting for the official communication, जब वो मिल जाता है, उसके बाद हम आपसे पंजाब में, we are totally committed to maintain law and order and peace at any cost, we will not allow anyone to disrupt the peace, as a matter of fact, I would like to tell you that all major cases have been traced in a record time in last one year, the recoveries under NDPS have been a record, it has been three times than what we had recovered last year, so we are geared up and ये एक जो आपने operation की बात करी, ये एक isolated operation नहीं है, we keep on doing such operations against all these anti-social elements, gangsters and drug dealers, thank you very much